नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, बाजार के लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीजें सामने आती हुई दिख रही हैं जो मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं। सबसे पहले तो मार्केट में ऑलरेडी 52 वीक हाइज पे ही आपको ट्रेड होता हुआ दिख रहा है, चाहे वो निफ्टी लेवल्स पे हो या फिर बैंक निफ्टी हो या फिर सेंसेक्स हो। इनफैक्ट अगर आप मेरे से पूछें तो बैंक निफ्टी तो कंटिन्यू 52 वीक हाइज डेली बेस पे आपके लिए लगाते हुए दिख रही है, सेंसेक्स में भी लगी रही है, बस निफ्टी अभी ऑल टाइम हाई से थोड़ा सा पीछे है, बस स्लाइटली। वहां भी ऐसी उम्मीद जताई जा रही है एनालिस्ट के द्वारा। देखिए मेरी पर्सनल रिपोर्ट नहीं है और ना मैं खुद कह रहा हूं कि मतलब मैं जैसे अपने व्यूज देता हूं स्टॉक्स पे, कभी किसी पे, यहां पे प्रॉपरली जो चीज आई है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। मीन्स कि किसी ने बोला है मैं आपको बता रहा हूं, आप खुद भी पढ़ सकते हैं, बट नहीं पढ़ते हैं बहुत सारे लोग, हमारे द्वारा ही केवल पता चलती है, तो मैं उनको बता रहा हूं। काफी लोग इस पे कमेंट इस प्रकार भी कर देते हैं, भाई आपने वहां की उठा के आप बता दिया, तो ठीक है आपको पता है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन बहुतों को नहीं पता होता। तो यहाँ पे कुछ रिपोर्ट है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा निफ्टी को लेकर, और यहाँ पे जो डाटा है वो क्या सजेस्ट कर रहा है ऐसा बताने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, लगभग अभी से 5 से 7 दिन पहले मैंने आपके साथ एक रिपोर्ट शेयर करी थी। पी आर सुंदर जो कि कॉल राइटिंग करते हैं और ऑप्शन राइटिंग, मतलब कह सकते हैं आप ऑप्शन राइटिंग में कहीं ना कहीं अच्छा नाम है उनका और बना पैसा बनाते हैं काफी अच्छा। तो उनके द्वारा सजेस्ट हुआ था कि निफ्टी में टेस्ट, इनफैक्ट टेस्ट नहीं बोला, निफ्टी में हिट बोला था उन्होंने, एक्चुअल वर्ड बोलूं, निफ्टी में हिट 19,000 बाय दिसंबर 2022 एंड, यानी कि इस दिसंबर के लास्ट तक निफ्टी 19,000 का लेवल टच कर सकती है, हिट कर सकती है। वहीं उन्होंने साथ के साथ ये भी बोला 2023 के दिसंबर एंड तक कहीं ना कहीं निफ्टी जो है 21,000 के लेवल्स को हिट कर सकती है। तो इस हिसाब से बाजार तो बहुत पॉजिटिव दिख रहा है, बहुत ही ज्यादा, ठीक है। अभी मैं आप सभी के साथ जो चीज शेयर कर रहा हूं, यहां पे जो डाटा सजेस्ट कर रहा है, यानी कि जो कहीं ना कहीं एफएनओ डाटा जो सजेस्ट कर रहा है वो इस प्रकार कर रहा है कि निफ्टी में रीच 19,000 इन दिसंबर। तो दिसंबर एक्सपायरी में निफ्टी लगभग 19,000 के आसपास आ सकती है। तो सारे डाटा पॉजिटिव हो रहे हैं। और कल आपने देखा अमेरिका के बाजार की तरफ से भी अच्छी खबर थी भाई, फेड मिनट्स में, फेड के मिनट्स में भी देखा कि क्लियरली बोला गया कि जो रेट हाइक्स हैं उन्हें अब धीरे करा जाएगा, बट कहीं ना कहीं अभी होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उनका इन्फ्लेशन और उनका इंटरेस्ट रेट बहुत दूर है, मिसमैच है, तो उसको नीचे लाने के लिए कहीं ना कहीं अभी तो करने पड़ेंगे। बट वो मैं बात नहीं कर रहा, अभी मैं आपके साथ जो चीज़ बता रहा हूँ वो ध्यान से सुनिएगा कृपया करके।
तो यहाँ पे क्लियरली बोला गया है कि जो निफ्टी है going into December series we will stick to our bullish stance eyeing all time highs. Our Nifty target for December series will be 18,900 with key support placed at 18,100. अब रिस्क रिवॉर्ड बहुत अच्छा आ जाएगा। अभी तो हालांकि आज तो बाजार में आपने रैली देखी, आज मार्केट लेवल पे तो नहीं आई, कल आ गई थी निफ्टी मार्केट लेवल्स पे ऊपर, इंडेक्स लेवल पे मींस 18,500 पे ट्रेड कर रहे हैं। 18,100 का इन्हें एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखता है और 18,900 के इनके टारगेट्स हैं। ऑलमोस्ट 400 पॉइंट्स नीचे सपोर्ट है, 400 पॉइंट्स ऊपर टारगेट है दिसंबर सीरीज के लिए। कौन कह रहा है? Said Sriram Velayudhan, an analyst at IIFL Securities. तो IIFL Securities की तरफ से कुछ इस तरीके की बातें आई हैं। आगे बात, बात करते हैं। The trend of the last 20 years for the month of December will also shows Nifty having 80% probability of closing in the green. In this study period, out of all the months, December has also given the highest average monthly gains of about 3.2%. यानी कि पिछले 20 साल का डाटा ऐसा बताता है कि भाई दिसंबर सीरीज अच्छी रहती है बाजार के लिए, तो अच्छी रहेगी तो ऑब्वियस सी बात है हम ऊपर की तरफ ही चले जाएंगे, क्योंकि आपने देखा आज तो फ्लैट ही है, तो यहां से अगर मैं 2% की रैली भी ले लूं तो भी 18,000 कहीं ना कहीं 700, 750, 800 पे आ जाएंगे हम। तो कहने वाली बात यह है कि निफ्टी में, निफ्टी में आपको 19,000 के पास के लेवल्स लगते हुए दिख सकते हैं। इस बीच में कुछ स्टॉक्स मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा जहां पे मुझे लगता है आपको नजर बना के रखनी चाहिए। देखिए कुछ क्वालिटी स्टॉक्स हैं जो अभी नहीं चले हैं और कुछ ऐसे स्टॉक हैं क्वालिटी जिनमें ब्रेकआउट हुआ है। पहला मैं नाम लूंगा यहाँ पे मेटल्स का। देखिए मेटल स्टॉक्स चल नहीं रहे हैं, डिमांड वीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन डॉलर की वीकनेस का अभी तक फायदा नहीं हुआ है मेटल्स को। यहां पे टाटा स्टील जो कि सबका फेवरेट है, इस पे ही बात कर लेते हैं। टाटा स्टील के बारे में बात करें तो स्टॉक में आपको जो करेक्शन देखने को मिली थी अभी रिसेंटली, वो कहीं ना कहीं दोबारा से ऊपर के लिए तैयार हो गई, चलने के लिए खत्म हो गई करेक्शन। और इस स्टॉक में मुझे लगता है 113 रुपीस तक के लेवल्स आपको दिसंबर सीरीज में देखने को मिलेंगे, जिसके लिए आपको एक छोटा एसएल रखना है 104 रुपीस का। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए टाटा स्टील पर आया है। हिंडाल्को को लेकर अराउंड 460 टू 480 रुपीस तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, मुझे ऐसा लगता है, तो उस पर भी नजर बना के रखिए। नेक्स्ट आपको मैं IT से बोलूं तो यहां पे इंफोसिस ने बड़ा वाला ब्रेकआउट दिया है, इस स्टॉक को रडार पे रखें। अगर एक दो दिन और ट्रेड करता है इन लेवल्स पे तो 1700 और 1750 तक के लेवल्स आपको इंफोसिस दिखा सकता है, जो मार्केट को अकेले ही कहीं ना कहीं खींच देगा 19,000 की तरफ। नेक्स्ट रिलायंस हैवीवेट जो है उसके बारे में बात करें तो रिलायंस में भी आपको नजर बना के रखनी चाहिए। ये रिकमेंडेशन नहीं है, ये स्टॉक्स टू वॉच है।
तो अपनी लिस्ट पे लगा लीजिए। चार्ट पैटर्न बहुत इंटरेस्टिंग है, फॉर्म ऐसा कर रहा है, पहला तो 1665 का है, वो ब्रेक होगा तो स्टॉक सेवन, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड फिफ्टी तक भी ऊपर में जाएगा, ठीक है। इस स्टॉक को मैंने आपको twenty two eight, sorry, twenty three hundred forty, twenty three eighty पे खूब रिकमेंड करा था, कहा था कि भाई ये नीचे यहीं सपोर्ट लेता है, ऊपर में चला जाता है, उसके बाद तो देख लीजिए आपका काफी अच्छा मुनाफा बना है। तो ये कुछ स्टॉक्स हैं और एक अल्ट्राटेक सीमेंट, यहाँ भी कहीं ना कहीं आप बाय साइड पर रहिए 7400 के टारगेट्स के लिए। तो ये थी मेरी वीडियो, होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.